अज़ आए गाइस असलाम अलेकूम आज आए हैं पड़गा के अंदर एच्टू गोट फार्म पे जोएब भाई है आकिब भाई है सगीर भाई है तीनों माशाला साथ में हैं तीनों पाटनर है ना तो आज वीडियो में मज़ा कुछ और आएगा इंशाला इंशाला इंशाल बाई क्या दिखाने वाले आज समीर बाई अपने जो वहां मैं बोला था अंड्रेट की सीरीज जो अपन दिखाएंगी अपने वो बखरे उनमें से कुछ बखर तो डिलीवर होगे जो और बड़त है हाँ वह आपको बताया था मैंने इंशाला जो अपनी तैयरी है वो जे लोगों को अपना पहले काम दिखाएंगे उसका नाम है टाइट lagi टामिक टायक फैरिटनिक यह यह लेंद्ध बेंद्धों सब्सक्राइब cricket heightраην यह लेंद्ध बढ़ी एसलिए लेंद्ध और हाइड दोनों बढ़ी है समीर भाइड फॉट्टी टू की एड का कोटा है यह समीर भाइड यह मेरे पास 70 kg पर आया था तकरीबन मेरे कहले साथ बाइना पहले और अंड्रेड पे बहुत टाइम तक रुका था यह बखरा अब पतलब अंड्रेड के उपर थोड़ा दो-चार किलो पर यह मतलब अचा यह अभी फॉर सेल है अपने पास फॉर सेल के कि यह यह बैखने के लिए बाद करतें सब्सक्राता ही और बैसको वे परण यह जचिए स्कारी अख अच्छी में है ये चलिए भीट लेंगा है इसे लिए इसका नाम भी टाइनिक रखने है और future अच्छा है इसका सारी चीज़ों में तो सर्वगून सम्पन है future कैसा इसका बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है अगले साल के लिए रख सकते है अगले साल के लिए मेरा सजेशन ये कर नहीं रखे तो बैतर रहे कुर्बानी के लिए तैये ठीक है दूसरा बखरा दिखाते हैं जी हां चो गाइस अभी दिखाएंगे दूसरे बखरों की ओहो हो हो क्या है यह भागते बारा रहा है समिर बायि आप जानते ही हो है यह जोडी तो चाहिरणा यह आ भाबा और नवाब यह जोडी हाँ आप जानते हो सामने 돼श उन्ही लुकर इसे की हड़े एच मस्मीर आपके ही जुड़ी है में अरे खाहिक से अरे वा और इनकी इजरनि allen आपने पास से जो रुखेगा आप रुख जाएगा साहिए तो हैच 2 गोट फार्म की में तो बोलोगा सबसे बहतरी जोड़ी जोड़ी एक आप वाबा और नौब बैद बीड में दोनों कोंड़ में दोनों कोटा में पूरे गुलाबी है और समीर बाइब के सामने आपके सामने एपने पहले भ अभी यह बाबा जो है यह सोल्ड आउट है और नवाब अपी है सेलिक जिस कस्टमर ने लिया था वो भी रिसेलिंग के लिए लेकिन उसमें से भी सोल्ड आउट है यह वेलिबल है नवाब है माश्यालला दोनों की क्या डीटेल है यह दोनों 100 प्लस है 40-41 आइट है इसकी 48 इ इन बखरों के बारे में रिव्यू दो जो भी एफेक्ट बताना कैसे लगे बखरे बखरे बाइस आले को पता चला तो बहुत आगए और यह हमारी मौपत है बाईयों की मैंने जोए बाइक को फोन गया तो तीनों भागते आगया है तो अलमदुल्ला यही कमाए बाइजद मार्किट के अंदर अपने बहुत जरूरी है अलम्दुल्ला तो अश्रब बाई क्या फिट बैक है बगर तो माशालला बहुत अच्छे है इसके पहले वाला देखा हो भी अच्छा लगा माशालला और नवाब है यह नवाब है आदित्य पंचली बचा है आओ और ले जाओ सबसे बैतरिन होता है वेट डिपेंड नहीं करता है बगरा एक्टिव किता है वह अपने देखते हैं बगरी की पेटी माशालला अपने फार्म पे पच्पन किलो से अरे वाँ माशालला हाँ अरे लोग अच्छे चले मतलों कहीं डाउनफॉल नहीं आया माशालला माशालला पेरों के भी अलमदुल्ला मजबूत कोई काईची नहीं कुछ नहीं नहीं आपको अगर कोई पैटी मारना चाहेगा तो मार सकता अभी भी फ्रेश चेदाती है यह एक अध्या नजी काता माशालला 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 ला उसको जड़ा एक अलकई से जलक देतो अच्छा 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 वास्ट किलो ऑखेद लगाए यह मांशालला चीजे थे, माशालला क्या चेहरा वेरा बनाया उस बख्रें से लुद अच्छे तो यह वाला सोल डूटे यह वाला सườल उड़ाना आई नवाप अभीड़ी अवैं त तो डारेक्ट करो हापको सारी डिटल मिल जाएगी ओक चाल जो गाइस एक और वखर आ रहा है माश्याओला दो बखरे और और यह पहला है मेंटल हाँ यह अपने फांप का मेंटल है बक्रा देखो यार और उसके बाद आया गोड़ा मेंटल और गोड़ा यह गोड़ा इसके बाप के बाप नाम रखा गागए फिसले साल अपने आपने पाद एक बखरा उसका नाम था घोड़ा अच्छा अपनी होम प्रीड है नहीं होम प्रीड नहीं है एक अपने चली जंगल से बाप लिया था ओंसे बेटा गल अच्छा मतलब साथ में लिए ते हां लिए आढम लेकिन गर्मी के इसाब थोड़ा हाँ रिवस आए बखरे गर्मी देखो न आज रहा है सुबह चार बज़े बारीश हुई है बिल्कुल बिल्कुल भी खड़े रहे के शूट नहीं कर सकते यह आलम है माशाला अब इसमें भी माशाला अभी खाली है बखरे दानावाना कुछ नहीं किया हुआ है पानी भी चार बज़े जाएगा इनको अभी पूरे काली है बखरे की माशाला दोपैर में हम लोग शूट कर रहे है लग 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 भग अभी बज़ रहा है दो है ना माशाला यह समीर भाई अपने पास साट किलो पर उनने दिये जिसको दिये थे साट क हां यह तो पिछले साल रुग गया था समीर भाई और अभी यह भी माशाला 95 के जी पर है माशाला बखरे दोनों यह अच्छे अलम्दो लेला दोनों इस पर पल्टी करने जैसे है कुन कुछ हां यह बिल्कुल पल्टी हो सकता वो भी पल्टी हो सकता यह भी फ्रेश यह बखरा भी रखो माशाला अच्छी फ्रेम वगेरा और खोलेगा मुझे साल बिल्कुल बिल्कुल है ना कितने आट डात कर लिया है यह चेज़ात पे बहुत अच्छे बखरे सब बखरे अभी अपन देख रहे हैं जो सारे अच्छे अलम्दुलेला अच्छा जोई बख बखरा मंडी लग गई देवनार की जी जी समीर वे तुमारी आजरी नहीं हुई है हाँ थोड़ा यहां से फ्री हो के फारीकों के जाएंगे इंशालला बखरे लेकर ले जाने का अभी तक तो को इरादा है नहीं क्योंकि अभी उतने बखरे बच्छे है नहीं अपने पास हाँ अब काफी सोल्डाओट है थे कोई कंटक में कमी एक नहीं हाँ है इन्जैल्ला अभी बारिये कुछ इरादा निए बनाद क्योंकि एंट्री हो सकता अंट्री मारें बारेंगे मारें यह ऑ माष्या-ल्ल्ल्ला चलो एस्ट्व का बढदी के इनधिजर करेंगा हपन जी आएंगे तो दमाल रहेगा इंशाला है तो इसकी भी प्राइस कॉल पे रहेंगे भाई इसकी भी कॉल पे रहेगी ठीके चलेगा दूसरे बक्रे दिखाते है जिना अच्छा कुछोड़े हो गया देखो माशाला है मेरे पास मत आओ रहे वाई मैं डैमेज होगे लग वहाँ वहाँ जाएगा पकड़ ले पहले लगा हुआ उनको चलो पकरे बताओं गा इंशालला दिल खुश हो जाएगा कोटा के शौकिनों के लिए हाँ और दोनों फॉर सेल है ने एक भीग चुका है और एक फॉर सेल है अच्छा इंशालला बक्रे देखना दिल खुश हो कियो अब किया थे आएगा आएगा थे अब देखो समीर शुका छीज निगाले है है कुछ चीज दोनों सेम ते माशालला है हाइट उइट में थारी चीजों में बड़ा मिनेहा शालला खोईज की कमी नहीं है समीर भाई सारे गुने बखर होगे सारे गुने हाइट कलर सिक्के कान माशाला समीर बाइब 42 की हाइट पर खलना एक इधर आ इधर आ इधर आ इंडिया एलाइंस से इंडिया एलाइंस बोल रहे है इसके लिए अश्रफ भाई जा रहे थे रोका मैं बला बाई मेरे दो नगी ने दिखा करन cui माशाला माशालमा नो देखो अरे मैंने कान पे अभी गवर किया है इंडिया एलाइन से 42 42 के है कोटे समीर बाए माशालल ये जलाल और ये खलना एक खलना है और जलाल इसमें से सोल डाउट कुना है इसमें से जलाल सोलम बनाव माशाला बल्टिका बक राएfindा और इंशालला नाल वाला बकरा यह नाल वाला यह दोनों बकरे नाल वाले समीर बैए माशाला इसकी आइड में लग रहा है जलाल इसकी थोड़ी जादा होगी खलना पर अपने 42 पकड़ रहे हैं 42 पकड़ते इसको अगर यह बकरा खोल के घुमा के दिखा तो तुमको बकरा बहुत यूज बकरा यह बहुत यूज बकरा है समीर बैए माशाला ऐसे बकरे आप जानते हो क्या कीमत होती है क्या लांशिंग में क्या-क्या पब्लिक बताती है मैं देखो आपके सामने बिखा रहा है बकरा माशाला और एच्टू पे बकरे महेंगे नहीं मिलते भाए महेंगे और सस्ते की बाद नहीं जैसी चीज रहेगी वैसी कीमत रहती है और कीमत आपको समझ में आएगी वैसी दरज तुनो खाली इस बच्चे की माशाला बकरे समीर बाए तयार करने के लिए तो नोसा निकल जाता है वो लोग नहीं देखते है दाई साल का खर्चा किता इसकी आख परदा था तुमने बोले थे नहीं बिखेगा तो ब्रीडिंग के लिए यूज करूगा अब नोटीस करो आप वह साइड वाली आख ती उसकी अब देखो आइसकी आख परदा था बिलकुल माशाला लम्हीनत किये लाट आने साथ दिया दस परसंट बचा होएग बखराई के लिए अच्छा ओप्शन कुछ नहीं है बखरा तयार हो गया यार माशाला यह बिना भराई के भी बराई वालोंको टकड़ देने वाला बकरा सामिआ अशाल्ला निकालो खुटे पर बांदो सिर्फ बिलकुल-बिलकुल माशालला इसके प्राइस भी कॉल पर रिटेल काउंटर स्टाट करें दुकान कुलने का डाइम हो गया अभी यह बखरा फॉर सेल के लिए अवेलेबल है और यह बखरा सोल्ड आउट है ठीक है चलेगा वह पल्टी पे गया है कौन सा वाला नहीं यह अपने मीरा रोड के शैबास भाई है उनका है यह यह मीरा में जाके देख सकता है इसका आतंग वह जाकर पता चल जगा चोड़ेगा तो आतंग दिखाए गई उ थे ना म माश माश्याल ले जाल महीं रिता है तो कहां लेके जा रहे है उसको वो तुम के लिकी जा रहे कैं तुम उसको लेकर यह यह देखो माश आल्ला एक ऐस एक बखरा में बोलुगा और माशालला आज सामने देखो आपके समीर भाई यह सब अपने फार्म पे तैयार किये वे बखरे मेरी नजर इसकी आंख पर पड़ी मैंने पूचा कि भाई इसकी आंख में कुछ है तो मैं तभी भी बोला था कि कोशिश करेंगे इंशालला अच्छा ह अगर यह साल अगर कोई बखरा अपने बाद डालता नेक्स्ट यर के लिए पूरे साल के लिए तो उसको 25 kg की गैरेंटी मिलेगी मतलब तीन हजार तीन सो रुप्य पलाई रहेगी और 25 kg फिक्स गैरेंटी मिलेगी अगर 25 kg पूरे साल में बखरा नहीं बना तो उससे 25 रु लेंगे अपने आपको चैलेंज कर रही है कोई खुदाई दावा नहीं है यह बरोसा रखके बाद बुली जा रही है कि इंशालला महिनत पूरी करेंगे मिनीमम 25 kg से 30 kg के नीचे अगर गेन नहीं मिलेगा एक जुलाई तक जो बखरा आएगा अपने फार्म पे पलाई के ल पूरा अभी एक मैना है अच्छे ही तारीक है अच्छे ही तारीक है एक जुलाई से पहले जो बखरा आएगा वो अगरी बखरी से पहले अगर 25 से 30 kg के बीच में वेट गेन नहीं दिया तो उसको उपर के पैसे माइनस करके रिटन किये जाएगे और सिर्फ 25 रुपया पला बखरे शो करते रहेंगे लोगों को रिजल्ट डिखाते रहेंगे बिल्कुल बिल्कुल यह मनला पूरे साल में चैलेंज हम लोग ने खुद में अपने आपको दिये समीर बहुत अच्छा चैलेंज लिए हां ऐसा अनुमन होता नहीं है इसमें एक्जोटिक नहीं आएंग सही में हैं सही में कट्टूगा बकरा लो उसको भी करके देंगे पचीस किलो तक का अपना ऐसी किलो तक का बकरा अगर रेगा तो अपन पचीस किलो उपड़ देंगे उसको इंशाला क्या मैक्सिमा मसी किलो तक का भी वकरा रेगा ना उसको भी 25 Mund की गेरेंटीय मतलब सव एक्सो पांच करके देगा इशला ने चाहतो कोशिच करेंगे और अगर नहीं हुआ लाना करे लाना करे नहीं हुआ तो उसको सिर्फ महीने की पचीस सो रुपे के जब से पलाई दी नहीं पड़ेंगी आकिब भाई कुछ बोल रहे हैं क्या वह रहे हैं कि बच्चे दें इसमें हिमिनेटी मजबूत होती है तो सब्सक्राइब कर सकते हैं और उनमें अच् सब्सक्राइब करें लेकिन मिनिमम वेट गैरेंटी आपको मिलेगी 25 किलो की अगर 24 किलो 900 ग्राम भी वक्रा गें किया है तो उसको पचीस सो रुपे के जब से पईसार दिया है माशा आलला तो यह था दो हजार पचीस के लिए पलाई का धमा का एच टू गोट फाम के तरफ से शर्त यह है कि बखरा पूरा साल रखना पड़ेगा सीजन टू सीजन एक जुलाई तक के एक जुलाई के बाद बखरा आएगा यह तो यह कंडिशन लागू नहीं होगी ठीक है चलेगा इसके बद क्या इसके बाद और दो बखरे समीर भाई फिर यह वीडियो इंशालला एंड करेंगे पूल ओके वह तो गाइज यह है इस वीडियो के दो आखरी बखरे तीन है चलो लाओ अभी तीन बखरे दिखाएंगे किक कर गे आओ पहला बखरा आशोजद में समीर भाई सोजद में आप कोटा तो देखे आपने कोटा दो देखे आप दूसरी बीड में अब गुजदी सोजद और कश्मीरी भी देख लो माशालला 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 यह है पूरे साल भर की मैनत मैनत माशालला यह माशालला माशालला क्या अजीव शौग है जोग है क्या अजीव शौग है जो जो बेन में बकरे वो शो कर रहा हूँ माशाला मैं ये बोलने जा रहा था कि कस्टमर बकरा अपने पास पलाई पर देता है बिल्कुल बिल्कुल कस्टमर अपना बकरा पलाई पर भरोसे पर छोड़के जाता है अपन उस पर साल भर मेनत करते और माशालला जब बकरा तयार होता है तो हम लोग उसको शो करते हैं हम लोग उसको शो करते हैं हमारी महिनत हमको जादा खुशी होती है हम लोग उसको कितना अपना समझ के पाले है वरना क्या होता है Customer का बकरा है वो आए वो शो करें वो पे करें वो जो करना हो करें लेकिण माशाल dual मैं ये बोलता हूँ के सलाम है आप लोगो जो पलाई करते हैं पुरे फार्म के जितने लोग है कि customers के बकरे हम लोग तो एक वीडियो ऐसा भी बनाये थे पांच बगरे मैंने सिलेक किया था बिल्कुल और वो सब बगरे भी हमने शूट किये थे जी समीर माशाला यह सब बच्चे अपने फार्म पे तयार हुए यह एक सेल के लिए है अवेलेबल है ओके बहुत गरम बकरा है समीर बाइशाला कश्मीरी का नाम है साइको अच्छा य और यह सोज़त है यह बलाइशन आपने पास तइयार हुत हुआ है माशाला क्या गए पर यह आ कि य्वी फ़ॉट सेल पर हे थे olan पार यह बोलास थाफ माशाला के फे चले अनमें बगरे साइ estas है इंद और में इसकी यह बगराा भी कमनी समीर है यह 41 का बकराएं बाए बकरा देख रहा है बहुत बड़ा आई देखोंगे ना तब पता चलेगा कि बकरे क्या पोजिशन के है चीजह आई अपने दिल से अपने तयार हुए अपने चाहते ओ कस्टमर भी खुश हो और अच्छे दाम में भिके अच्छे हात में जाया और शॉक हो मैं वही तो बोला लाना कि कैसा आप शॉक है एक था मजीब शॉक के तपती धूप में सुरज के नीचे खड़े हो के शॉक तो आई इसा है कि जो पिछले बार अपने बड़े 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 जो शो करने रहे घए जो डिलिवरी हो गई वह अलम्द्धुलिबया ये बार अपने फांफे टॉप मारा था बुर्रा की एक सो बारा किलो अलम्द्धुलिबया कमांड ऊगया 107 किलो बहुत अच्छी लेते हैं तीनों बकरे फोर सेल है अलहम्दुलिल्ला और इसकी का डिटेल है यह 41 42 की हाइट है 41 की हाइट पकड़ो इसकी लेंद काफी है और 104-105 किलोगा बकरा ही होगा होगा हो माशालू यह पल्टी लाइक चीजे समीर है अगर कोई पल्टी करेगा ना तो आस्ते गलते 125- 230 किलोगा बकरा बने गए इंशाला और अंडूल में अंडूल में अंडूल में इंशाला यह वाली की कश्मीदी की यह 41 की हाइट है अप्रोक्सिमेटल 85-90 गेजी है क्योंकि बाल जाद होने की वैचे इतना गर्मी में वजन नहीं पकड़ता है पकरा हां सही है गेम चेंज सब फरने खरीज के मासाथ माशार ऐस की अपने झाली अच्छी चोईज ऐसे बखरेुम्स वाले जननत होमünde है एक बागरे जननतों सब्सका कि औरुम्स नगेमेर similar है मोसीन बार मुन्ना देवनार गद़्य पति आगा उनकां अब सोच लो माहिर जो काम के माहिर लोग है उसंका बखर आपने पास है हाँ माशाला कुछ देखे होएंगे तभी बेज होएंगे समीर बखरे तो नो डाउट अच्छ है सारे के सारे और डिटेलिंग के लिए कॉल करें देखे पसंद करके लिए उसके बाद बखरे ले ऐसे बढ़े बड़े समीर भाए इंशाला तो शो नहीं कर पाऊंगा विडियो लेंदी हो जाएगी जी जी बस हमारे भाई-लोग की मैनत है जो हमारे फांपर मस्नून संयूम काम करते हैं मैनत करते तयार हुए और इंशाला में बाई यहां पर खड़े रहे के रिल शूट कर र गोवंडी बोलते हैं गोवंडी का लड़का मतलब मैं बोलूगा पढगा के अंदर फार्म पर अपनी जाना बहुत बड़ी बात है लाइफ एक्सपेंड कर रहा है बिल्कुल ये शौक है शौक है शौक है दिवाना पने दिवाना पने ये लड़के लोगों को तो खाली इसकी महबत और मैहनत है यह और आज बखरेर ये और सयुम दोनो सयूम भी तुमारा बैट्समेन है वई सर्माता ने कभी किसको बखरेका लेंडी चेक करना क्या चेक करना मूँ के अंदर चेक करना सब पर